बंधूरा आज के आमी क्लास नाइन इर रे अन मार्टिन 2022 इंगलिस कोस्चेन मैंग थेके सेकेंड सम्मेटी पे रोपोर मोडेल कोस्चेन पेपार 11 तुमादे साथी खुब सुंदर भावे आलचना कुरबो तुमादेर बोजाना चेस्टा कुरबो बंधूरा ए मोडेल कोस्चेन पेपार 11 तेके आमी सिन, अन्सिन, ग्रामार, राइटिंग, सब की छुँ खुब सुंदर भावे आलोचना कुरबो बंधूरा तुमाद अबस्चोई सेस्पोजन्तो मंदे भालो करे सुनूबे और देखबे तबही तुमादा किन्तो बुझते पारवे बंधूरा शेस्पोजन्तो दाखार पर जोदी सिक्ते पारो जानते पारो काजे लागे अबस्चोई एक्टी लाइक कोरे चानाबे खरप लगले डिसलाइक कोर देवे जोदी की चु बलात थाके अबस्चोई कोमेंट बक्से कोमेंट कोरे चानाबे बंधुरा आमी चाई आमार पोष्ची मोंगेर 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 पोष्च सेर बाइब करें प्रेसे करतेफे जाते करें पडिडियो नोटिफिकेशन तुमा देकाजे सहँ जैएं पंचे जेते पारें तो बंधुरा शुरुकरची सेकिंड सम्मेटिव इभयालुएशन मोडेल कोस्चिन पर इलभेन स्कूलेन नम झार ग्राम कुमुद कुमार इंस्टिडूशन सेर पोध्धुद दास बंधुरा आमड़ा पथमा रे अन मार्टिन एबंग सेर पोध्धुद दास मोहा सवयके आमादे तरप थेका असोंको धन बाद जानाई बंधुरा टाय माचे अग्घंडा त्रिसमेट फूल माक्स फट्टी पोध माचे सिन आर सिन थेके पोध माचे प्रोज प्रोज टी निया होईचे मार्क ट्विन डोचीतु टॉम लुजेस आट्टुत नामोक प्रोज थेके निया होईचे एखाने तुमरा प्रोजे जेटुको अंगसो देखते पाच्छो सेटुको अंगसो आमी बांगला मानेटा पोरे सोनाच्छे तुमरा सुने नाउ टॉम थोट फार्दार टॉम आरेक्टु भाबलो साडेनली ही डिसकाफ़ड साम्थिंग होटात कोरे से कीचु अभिसकार कोरलो उन अफ इज आप़र फ्रोंटीत वाज लूस तार ओपरे सामने दादगुली मोधे एक टी नोड छीलो ही फेल्ट लाकी से निजेके भाग्गोबान मने कोरलो ही वाज अबाउट टु ग्रोन होएन इट अकर्ड टु हिम दाट इफ अन्ट पली वाज टु नो सी उड सीओरली पूल इट आउट आउट आट उड हाट से जखन आर्तुनाद कोरते जाचिलो ठीक सेई समोई तार माथा एलो जोदी पली काकीमा जानते पारेन ताहोले निसंध हे तीन एटी तुले देबेन एबां सेटी भीशोन जानतुनादयोख हवे टॉम थोट ही उड होल्ड दा टुथ इन रिजव फोर दा प्रेजेंट। टॉम भावलो एकोंकार मतो दाथ्टी के समोई रखन कोरे राखते हवे ही रिमेंबड यारिंग फ्रम डॉक्टर देट ए सटेन एइलमेंट उड ले आप ए पेसेंट फोर थ्री देज एंड मेक हिम लुज ए फिंगर तार मनेपोरलो से आगजन दाक्तार के बोलते सुने छिलो जे हटात असुस्तता आगजन रुगी के तिन दिने जनने सोज्जसाई कोरते पारे एबं तारेक्टी आंगुल नस्टोव कोरिते पारे ही इगारले ड्रीव हिज सोर्ट्टू फॉर्म अंडर दा सिट एंड हेल्ड इट आफ फोर इंस्पेक्शन से उद्गिरी भए चादुरे निची थेके तार खतो पायर पाता भार कोरलो एबं पुरिक्खा कड़ा जोन पायर पाता के अपोरत दीके तुले धरलो ही डिट नाट नू दा नेसेसारी सिम्टाम्स से अबस्षक्स लोक्षन गुली जानतो ना हावेवार इट सिम्ट लाइक ए गूट चांस जायहोग एटी एक्टी भालो सुजोग बुले मने होलू टम फेल्टु ग्रोनिक टम आर्टोनात कोट्ते सुरु करलू वाट हीज ब्रादर सिड सिलेप्टान किन्तु तार भाई सिड घुमे आच्छनो डोईलू आएटा नि कोस्चन मौन देभल कर सुन भे आट देख भे एबां कोस्चन अनसर गोलो तमार कीन्त नीजरा कोड़ा चेस्टे कर भे तभे कीन्त दोम देखर कोन्फिटेंस आजबे तो पोथ में आचे एध दागर कोस्चन टीग दा कारिक्ट अल्टरनेटिव वान इंट फोर एकल टो बंदरा अल्टनेटीव कोस्चन हाच चैट्टी अगो बटानम्बर फिर्स्त बेस्ट कोस्चन नवर बन दालुस्टूत में तॉम् फिल पवर्चुए दालुस्टूत में तॉम् फिल पॉर्चुन आलाध तॉम की वन्भव कोडिशा भाग बन ऑप संदीशथ आ इस्ट र reserve because he was afraid of his doctor तो एखाने बला चे टॉम दात्री के समवर्खन को एड़ाग बेक कारण से भई पे चलो ता दक्तर एड़ाप्शन C is the right answer question 3 pulling out the tooth would hurt Tom pulling out the tooth would hurt Tom don't don't do anyone Tom kya अगात कर बे दात्री तुले निवा Tom kya अगात कर बे option B is the right answer question 4 Tom thought further and suddenly he discovered something Tom thought further and he and this can suddenly he discovered something tomorrow to take a low even what up for a key to a bicycle option is the right answer बंधुर आयर पड़ाचे बिए दागर question answer the questions given below 22 equal to 4 बंधुर दुटी कोस्टन आचे दुटी कोस्टन आचे दुटी कोस्टन आचे अंसा लिख थावे दू नमबगर चान नमबगर first question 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 number one why did Tom fear aunt Polly why did Tom fear aunt Polly क्यानों टॉम काकी मा पॉली के भई बेचे लो क्यानों टॉम काकी मा पॉली के भई बेचे लो तो देखो answer in mark twins Tom loses a tooth Tom suddenly discovered that one of his upper front teeth was loose he was about to groan but he feared aunt Polly because if she was to know she would surely pull it out and that would hurt him तो भाला कर्षोनों आमें रिपीट कर्ची question answer ये मांग माने question लिख लो क्यानों टॉम काकी मा पॉली के भई बेचे लो दाखा अंसर पर्ची in mark twins Tom loses a tooth Tom suddenly discovered that one of his upper front teeth was loose Tom हटात आविस्कार कोरलो जे तार ओपरेर पाटीर समनेक्टितांत नोड़ छे he was about to groan but he feared aunt Polly because if she was to know she would surely pull it out and that would hurt him Tom जोखोनी एड़ा भूली कावेचे Tom जोखोनी कान्ना काटी कोत्ते जाबे ठीक सेई समोई तार पॉली काकी मार काता महने परलो एबाग भाई पही चलो कारो नेटे भेवे जोदी काकी मा जानते परन थावले होई तो तार वोई नूने जाए दाप्ते तुले देवे एबाग जेटा के पोचंट ब्याथा देवे okay next number two what did Tom recall hearing from a doctor what did Tom recall hearing from a doctor doctor कास्ते के Tom की सुने छो दाखमांसार Tom remembered hearing from a doctor that a certain ailment could lay up a patient for three days and make him lose a finger Tom remembered hearing from a doctor that a certain ailment could lay up a patient for three days and make him lose a finger Tom मेर मौने परलो एक जन दाखतर कास्ते के सोना को था जे एक्टी निद्दीष्ट डोग रुगी के तिन दिन धर स्विये राकते बारे एबंग तारेक्टी आंगुल हाराते बारे ओके बंधुरा एर परे पोयमा छे आर एखाने पोयम्टी निया होई चे इमली जेन ब्रोंते रोची तो mild the mist upon the hill नामग पोयम्थे निया होई चे एखाने पोयम्टी पुरो पोयम्टी दिया आचे चाक्टे स्टाइन जाई दिया आचे आमी तुमादे पोरे सोना छे तुमारा सुने नाओ दाखो mild the mist upon the hill telling not of storms tomorrow no the day has wept its fill spent its tour of silent sorrow नरम कुआसा चन पाहार आगामिकाल जरेर कथा नोई ना पूर्ण अस्रु निपाते दीन होई पार ता निरबय दुखेर आधार सेश होई ओके पोतम स्टाइन जा होला मदेर दित्यो स्टाइन जा ओह आएम गॉन बैक टु दा डेज अब यूद आएम चाइल्ड वान्स मूर एंड नीत माइ फादर्स सेल्टारिंग रूफ एंड नीर दा ओल्ड हल्डूर अहां आमेशे तारुन न भरा दिने फिले गेले शीशु होई जाए आड़ाग बार एबं आमार भाबार सुलोक्की तो छादेर तले एबं निकटे थाके प्राचिन हलेर दुआर आए वाच दिस क्लावडी इविनिंग फॉल आप्टर ए डे अफ रेन ब्लू मिस्ट्स स्वीट मिस्ट्स अफ सामार पॉल दा होराईजन्स माउन्टें चेन तो एकाने बला आजे नायोन मेले देखी मेघमो येई सोंद आशन्नु बर्सन मुखोर एक दिनांते निलाभो कुवासा गिर्सेर मोधूर कुवासा याच्छन्नु पाहर सारी दिगन्ते लास्टांजा दा डाम स्टैंस इन दा लोंग ग्रीन ग्रास एज थीक आज मॉर्निंग टियर्स एज ड्रीमी सेंट्स अफ्राग्रेंस पास दाट ब्रेथ अधर यार्स कुवासा घनाई दिर्खो सबुज घासे सकालेर उस्सूर मत गहोन एबं सबनालो सुबासी तो सोरव आसे ब्याक्तो करे भिन्नो बच्छरेर आस्सादन आएटर नेहाईचे इमली जेन ब्रोंतेरोची तो मायल्ड दा मिस्ट आपंदा हिन नामोग पुइम थेके निया और फोल्भी तो पोथ माँचे एध दागर कुश्चन टिक कि दा कारेक्ट अंसर फ्रम गिवेन अल्टरीव स्ग्रुज पहन्दुरा एखाने 30 ती आल्टरीव कोस्चन आचा एक नामब्र कोरी तिनामब्र फास्ट कोस्चन कोस्चन नामबर उन Spent its tour of silent sorrow, this brings in a note of sadness Spent its tour of silent sorrow, this brings in a note of sadness निस्षब्दे दुख्खेर भांडर ब्याई कर छे एटी सुर बहन कोचे दुख्खेर, option C is the right answer Question 2 Mists as described in the poem are mild, blue and sweet Mists as described in the poem are mild, blue and sweet कोभीताई बोर्नी दो कुवास अहलो हालका नील एबंग मिस्टी, option A is the right answer Question 3 The poet changes her mental agony with a nostalgia The poet changes her mental agony with a nostalgia कोभीतार मानोसिक जन्तोन आर पुरिवत्तन करें nostalgia आर मोध्धे दिये, option A is the right answer बोंधुरा एर पड़ाचे ब्याद दयर question Answer the following questions, 2 into 2 equal to 4 Duty question आचे दुनामबर करें चाननामबर, first question, question number 1 Why is the father's root of the poet called sheltering? Why is the father's root of the poet called sheltering? कोभीर बाबर छाद के निरापद आस्वय बला होई चे क्यान। कोभीर बाबर छाद के निरापद आस्वय बला होई चे क्यान। In Emily, Jane Brontis mild the mist upon the hill, the word sheltering means staying under protection. The father's root of the poet is called sheltering because the poet hears calls of the picture of her father's house. She used to live in that house in her childhood. She was well under the protection of her father. आमी रिपीट करची, तुम्हार देवाल करचान। Question रिचलो, कोभीर बाबर छाद के निरापद आस्वय बला होई चे क्यान। In Emily, Jane Brontis mild the mist upon the hill, the word sheltering means staying under protection. The father's root of the poet is called sheltering because the poet hears calls of the picture of her father's house. तो एकाने बोले दी, मनेटा बोले दी, sheltering सब्द आथरो सुरक्खाई थाका। COVID बाबर छाद के निरापद आस्वय बला होई कारोन कोभी एकाने बाबर बाबर बारीड चोबी तुले धरचन। She used to live in that house in her childhood, तिनी छोटबाला एवार दे थाकतन। She was well under the protection of her father, बाबर सुरक्खाई तिनी भालो चिलेन। Okay? Next question, question number 2 What do you mean by dreamy sense of fragrance? What do you mean by dreamy sense of fragrance? सप्नमय सुगंधी बलते की बोजो? The poet refers to the damp, eliciting a soggy fragrance. It makes the poet dreamy. It seems to speak softly to her ears and remind her of her other ears. So question चलो सप्नमय सुगंधी बलते की बोजो? तर इंग्याजी तर्म्ट चिलो dreamy sense of fragrance बलते की बोजो? The poet refers to the damp, eliciting a soggy fragrance. कोभी एक्टी स्याथ स्याथ सुगंधी बेर करार कथा उले करचेन. It makes the poet dreamy. एटी कोभी के सप्नमय कोड़े तोले. It seems to speak softly to her ears. एटी तर कानेर काचे नडम्फवे कथा बोले-बोले मना होई and remind her of her others ear. एबांग तार ओन्नार नो बचरे कथा मने कोड़िया दारी. She looked out of the window and enjoyed pupil watching her pouring tea from it. तिननी जानादार बायर ताकान एबांग लोकेदे चाधाल ते देखे आनंदपान. It gave her an opportunity to display all her possessions. एटी ताके तार समस्त सम्पति पोदोस्थन कर एटी सुजग दिया छे. Mrs. Hallett was quite a friendly person in her neighborhood. Mrs. Hallett तार आसे भासे जपेश बुन्तुत्त पुन्न बेक्ती चिलन. Her husband had died years ago living her this little house a very small income and one son Robert. तार सामी कोयक बाचर आगे माला गाचेन. ताके एक्टी छोट्टो घर कीचु अलपाई एबायक छेले जान्नाम Robert ताके रिखे दिया. Mrs. Hallett never said to anyone that Robert had been rather a disappointment. Mrs. Hallett कोखन कावके बाली नी जे Robert बारूं हतासा गोस्तो चिलन. She had gone without many things she sent him to a good school and had given him everything she could. तो तिमी ताकेक्टी भालो इस्कुल पाठाना जोन अनेक की छुँ छाडाई चुले गेचेन. एबां तार जाजा करा संभव चिलो ताके दिये चिलन. And then on his 18th birthday she came and announced that he was going away to Canada. एबां तार पर तार 18th मा जनावु दिने Robert एसे घोस्तना करे जे से Canada चोले आच्छे. For some reason he looked a little frightened Mrs. Hallett thought. Mrs. Hallett भावलेन जे कीछु काणे होईतो Robert भाई पाच्छे. When will you go she asked counseling her disappointment. तार हतासा लुकी एसे जिगाशा कले तुन थाले कहन जाच्चो कहन. Almost at once. Please don't ask me why. प्राई एके बारे चोल जाच्छी दयकुर आमाके एर कारों जिगाशा कोर बेना. Mrs. Hallett liked to interfere with what her son wanted to do. Mrs. Hallett तार छेले जा कोरते जाही ताथे हस्तकप कोरते पाशन्द कोरतो. बंधुरा एर पर्यामी अनसिन्थे कोस्च्चन गोल आलोचना सुर्गोडछी. पोथो में आचे ए दयर कोस्च्चन. State होई that the following sentences are true or false. Write t for true and f for false sentences. 1 into 3 equal to 3. बंधुर एकाने 3 t true false आचे. जुदे true हाई t कोत्थाबे, false और f कोत्थाबे. एक नमबर कोर ती नमबर. Number one. Robert announced that he was going away to Canada. Robert घोस्चना करे जेसे Canada चले आच्चे. है एटा true हाबे. ता जुन टी लिख्थ हाबे. Next. Number two. Mrs. Hallett was a hostile lady. Mrs. Hallett आइजन पोतिकुल मोहिला छेल. ना तीनी छेलेन बंधुत्त पुना मोहिला. ता एटा false हाबे. और F लिख्थ हाबे. Number three. Robert did not want to disclose the reason behind his shifting to Canada. Robert तर Canada आइस थानांतुरी तो हवार कारों नू पोकास कोरते चायनी. है. इसे गोपन राक्ते चे छेलो. ता एटा true हाबे. आर T लिख्थ हाबे. Okay. बंधुरा एर पड़ आचे बिएद दागर कोस्टेन. Answer the following questions. 2 into 3 equal to 6. तीन्टी कोस्टेन आचे दू नंबर कोर चान नंबर. First question. Question number one. Why did Mrs. Hallett enjoy watching Pufill from her window? क्यानो Mrs. Hallett जानला दिये लोग्जोन के उपभग कोरतेन? Okay. That answer. Mrs. Hallett enjoyed watching Pufill from her window. Because it gave her an opportunity to display all her possessions. Mrs. Hallett ता जानला दिये लोकेदे उपभग कोरेचेन कारों. इठी ताके तार समस्तु समपति पोदर्शन कारा सुजोग दिये छे. Okay. Next question. Question two. What did Mrs. Hallett do for her son? Mrs. Hallett ता छेलेट जोनो की कोडे छेन? Mrs. Hallett never said to anyone that Robert had been rather a disappointment. She had gone without many things to send him to a good school and had given him everything she could. तो एखाने बला आचे Mrs. Hallett कोखोनो काउके बलेनी जे रोबाट बरों हतासा गस्तो छेलेन. तीमी ताके एकटी भालो स्कूल बे पाठानोर जोन अनेक की छुई छाडाय चो लेगा छेन? एबंग ताके तार जाजा कूर्ते पारेन ता दिये छेन. Okay. Question three. What did her husband live for her? तार सामी तार्जनो की रेखे गाचन? Her husband had died years ago, leaving her little house, a very small income and one son robot. तार सामी तार छोट्टो घर, खुब छोट्टो अलपो आई, एबंग एक छेले robot के रेखे क्वाएक बचु लागे मारा गाचन. बंधुरा एर पड़ाचे grammar, चारेद दक. Do as directed to one into five equal to five. वांच्टे गामाराचे एक नमबर पर ताज नमबर. Number one. The day has spent its tour of silent sorrow. Use silent as noun form and rewrite the sentence. एकाने silent याचे adjective हमे, एटे कोड़त हमे noun form, noun formे कोल्लो हमे silence. तो माने देखनाओ दिम्टी तार नीर अब दुख्यर भांडर काटिये छे. Answer हबी. The day has spent its tour with silent sorrow. Okay. The day has spent its tour with silent sorrow. बंधुरा grammar रे कोथाओ कोणो की जो फॉल्ड एकले. तुम्हारा अबस्ते किन्त कमेंट बक्स से कमेंट कुरबे. Next. Number two. Give us our fears back. Change the voice. फेरोध्यन. तुम्हार भायस्टी कोड़ले हावे. You are told to give us our fears back. आमादेर भाडा फेरोध्यन एरे बंगला कोल हावे. आमादेर भाडा फेरोध्याजन आपनाके बॉला हुच्च. Next. Number three. The captain informed the tournament was postponed due to rain. Change the mode of narration. तो narration change कोते दीचे. सिंपल सेंटेंस से आचे. एवाँ. एसेटिब सेंटेंस से आचे एटा. Okay. आम शुर्गर ची तेहाँ. तुम्हार देखना. माइट देखाँ. ओधिना आग जानी एचेन. बिस्टीर कारोणे ख्यालास थोगित कोड़ा हुएचिरो. तो answer होबे. The captain informed that the tournament had been postponed due to rain. The captain informed that the tournament had been postponed due to rain. Number 4. The captain was as strong as a lion. Change into a negative sentence. एटेके नाव बाचोके कोत्ती बलाचे. एटी बोला आचे. बाबोर सिंहेर महात तो इस्वक्ति साली छेले. बाबोर सिंहेर महात तो इस्वक्ति साली छेले. तमाना क्यों कम्नाए क्यों बेसीलों? बाबोर सिंहेर महात नावचे. समनी समनी. ठाले यहन नेगेटिफ मने कि एटा के. एटा के कमपार्टिब टीर चेंज कर दता था नेगेटिफी भी जावे. ठाले एखाने हुबे. ए लायन. ए इजटा भूलो हेच. इजटा होई जावे वाँदे वाज. अभारुवाग एफेक्ट्स आवर हेल्थ रिप्लेस्द अन्डरलाइन वर्व विद अन एप्रोपियेट फेजलभव फेजलभव देज पूर्ण गोतले छे एफेक्ट्स माने खोती करा थाले हवाबे टेल्स आपुन थाले देखो ओभारुवाग टेल्स आपुन आवर हेल्थ बोंधुरा एरपर आछे राइटिंग देखो की राइटिंग लिख्ते दीछे पांचेत दक राइटे निउजपेपार रिपोट अन्दा बेस्तिस अब फॉलेंग पॉइंट्स बोंधुरा एरपर नॉमबर एटे रिपोट राइटिंग लिख्ते दीछे तो पॉइंट्गुली दाखो कीकी दिया चे पॉइंट्गुल अपर निर्भाग लिख्ते दीछे पॉइंट्स बोर छे ग्रेट कंजांग्शन अब जुपिटर अन्द सेटन बिहोस्पति बंग सोनीरे दुर्दान तो संग्जोग डिसेंबर 21, 2020 बिट्वीन 6.30 तु 7.30 पीम इन्दे साउथ वेस्टन स्काई दोख्खिन पोस्चीम आकासे सोन्दा सारेछटते के सारेशात्तार मोध्धे को इन्साइडेड हुईद्द सामार सोल्स्टैस एकाने बलाचे गिर्सेर अयनकालेर साथे नीलेगा छें ओके नो नीड टु यूज सोपिस्टिकेटर ग्याजेट फर भीविंग एटा द्याखार जोन उत्ता धनीं ग्याजेट गुली ब्यावार कराकोन दरकान नाई दा प्यार आप्यार जास्ट टेंथ अफे डिग्री आपार्ट एचे जूठीटा माने सोनी रेवां ब्योस्पदीजे जूठीटा एटी उपस्ती धो छेलो एक डिग्री ब्यावोथाने धोसमांग से यह राटियन लाइट क्रेटे तावरे पोस्टांड लाइट सीश्ट एचलो नेक्स्ट सच कॉंजांग्शन इन 2080 अबार एक रखम कॉंजांग्शन जूठी देख्टे पाया जावे कबे 2080 साले तो तुमा देर पोथमा एक्टी टाइटल देवे तुमारा एभावे दा ग्रेट कॉंजांग्शन अब जूपिटर और सेटन बाइस्टाफ रिफूटर न्यू डेली डिसेमबर 23rd 2020 तावर सुर्गर्वे फर दा लास्ट सेभरल देज, स्काइवाचर्स हैब बिन कैप्टिविटेड बाइद ग्रेट कॉंजांग्शन बेटीन जूपिटर और सेटन तो गटो बेशक्वा एक दिन धोरे आकास पोर्चोबेख्खग्रा बियोस्पतिय वंग सुनिर मदे दूर्दान तो सोंबार एकुस्तारी का संगोटी ते शिलो किन्तो दर संटी बोल छे जे 80 होये चलो आनेक आगेई एबां चुलबे अंता तो बड़ो दिन पोजन्तो जूपिटर और सेटन अर्थ तू लार्जस्ट प्लानेर्स भीजिबल तू दा निकेड आईज आर जूपिटर एबां स सेटन अर्ट अरे 10th अपे डिग्री अपार्ट भीउड फाम आर्थ तो एई समय ब्योस्पधि एबां सोनी पीथीबी तक आक डिग्री दसमांग सो दूर्य आछे जूपिटर अर्बिट्स दा सन उन सेटन उन सेटन उन सेटन थाट्टी तो ब्योस्पधि बाच्च बार ब अर्थमेटिक टेल्स उस दाट इन 60 मोर यार्स दाट इस 2080 तो प्लानेट्स विल अलाइन अट रॉफली दा सेम प्लेस तो हाइश्कूल अर्थमेटिक अन मथे एई संग्जोग्ति आवार हाभी दौजर आशी साले ओके तो बंधुरा तुमरे जड़े सेस्पंत सुनले बाद देगले तुमांदे सकल कामी धन्न बाद जानाए तो बंधुरा एखानी सेस्कोची भीडियो टी सुन्दो थागवे सुस्तो थागवे टेक क्यार ठैंक्यू जय हिंद बंदे माहतारू